हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से तैयार हो जाइए बहुत बहुत सारा विन करने के लिए, क्योंकि हमें विश्वास है हमारे एनालिसिस के ऊपर कि आपको बहुत सारा हम विन कराएंगे। और दोस्तों कल जो गलतियां की हैं उन्हें आज मत दोहराना, और कल जो हुआ था मैच में आज उसमें बहुत सारे बदलाव होंगे, उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर प्रेस कर देना और अपने फ्रेंड सर्कल में, दोस्तों में, यारों में सब जगह इस चैनल को फैला दो दोस्तों, क्योंकि यहां पर जो एनालिसिस मिलेगा वो आपको कहीं दूसरे चैनल पर नहीं मिलेगा। बिल्कुल भी दोस्तों झूठ बोलने का काम नहीं है, जो है आपके सामने है। एनालिसिस के बेस पे काम करते हैं, तुक्के लगाते नहीं है। और चलिए दोस्तों बात कर रहे थे सबसे पहले वेन्यू के बारे में, लेकिन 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 दोस्तों अगर आप लोग Telegram पर नहीं हो दोस्तों बहुत कुछ मिस कर जाओगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक दिया है मैंने, आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा, या फिर आप चाहो तो सीधे सर्च भी कर सकते हो। लिखो F T H eight double seven, Telegram पे सर्च करो ये लिख के, जैसे ही आप लिखोगे आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। हालांकि कुछ फेक चैनल मिलेंगे, जो समझदार लोग हैं वो ओरिजिनल चैनल को ज्वाइन कर लेना, और जो लोग पैसे देने के इच्छुक हैं वो फेक चैनल को ज्वाइन करना, क्योंकि वो लोग आपसे पैसे मांग सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं वेन्यू के बारे में। मैच खेला जाएगा सोफिया गार्डन्स कार्डिफ में, और आज दूसरा मैच है, कल पहला मैच खेला गया था। अब इस मैदान की अगर बात की जाए दोस्तों, मैदान पर आपको कुछ अच्छे स्कोर्स देखने मिल सकते हैं। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में कुछ बड़े स्कोर्स यहाँ पर हमने देखे हैं। हालांकि जो दो हज़ार इक्कीस में श्रीलंका के खिलाफ इंग्लैंड खेली थी, वहां पर उतने बड़े स्कोर बने नहीं थे, क्योंकि श्रीलंका उस टाइम दोस्तों स्ट्रगल कर रही थी, बिल्कुल फ्रेश टीम थी, नई टीम बनकर निकल कर आई थी। अब यहां पर आप देखेंगे पिच कंडीशन, मैदान पर आठ मैच खेले गए, जिनमें से छह बार चेस करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। मतलब सेकेंड इनिंग में बैटिंग करना और ज़्यादा आसान हो जाता है। पहली बैट पहली पारी में फास्ट बॉलर्स को थोड़ी ज़्यादा मदद आपको देखने मिल जाएगी। यहाँ देखा जाए तो एक सौ पचास से कम का स्कोर पाँच बार बना है और एक सौ पचास से ऊपर का स्कोर चार बार बन चुका है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय रिकॉर्ड की बात है। अब आप यहाँ पे देखिएगा जो आखिरी मैच खेला गया था, श्रीलंका ने एक सौ ग्यारह किया, कुशल मेंडिस ने स्कोर किया था, यहाँ पर सैम बिलिंग्स ने उनतीस का स्कोर किया था, नंबर छः बैटिंग करने आए। इस मैच में जॉस बटलर ने अड़सठ का स्कोर किया था, ओपन करने आए थे। यहाँ पर दसुन सनाका ने अच्छी बैटिंग की थी, पचास रनों का स्कोर किया। विकेट जो है यहाँ फास्ट बॉलर्स को मिले, इसमें भी फास्ट बॉलर्स के खाते में ज़्यादा थे और यहाँ भी फास्ट बॉलर्स के खाते में ज़्यादा विकेट है। अब बात करते हैं दोस्तों टी ट्वेंटी ब्लास्ट की, जो कि अभी पिछले महीने ही खत्म हुई है। यहाँ पर देखिएगा इस मैच में एक सौ इकहत्तर का स्कोर है और स्कोर करने वाला प्लेयर था ओपनर। ओपनर ने यहाँ पे पचास का स्कोर किया, तो दूसरी तरफ भी आपको ओपनर ही नजर आएगा, उसने और ज्यादा बड़ा स्कोर किया है, उनासी का स्कोर किया है। और चेस करने में आप देखोगे मात्र दो विकेट यहाँ पर गए हैं। यहाँ पर एक सौ उनचास का स्कोर हुआ, यहाँ पर बड़ी आसानी से चेस हो गया, एक सौ इक्यावन का स्कोर हुआ, हालांकि छह विकेट चले गए, लेकिन यहाँ पर भी स्कोर करने वाला प्लेयर कौन था, ओपनर। यहाँ पर भी दोस्तों ओपनर ने ही स्कोर किया है। इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पर नंबर चार के बल्लेबाज ने स्कोर किया, लेकिन यहाँ पर आपको ओपनर स्कोर करता हुआ ही नजर आएगा। तो सेकेंड इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा ज़्यादा आसान होगा। अब आप ये मान के चलिएगा कि जो टीम सेकंड बैटिंग कर रही है, चाहे वो इंग्लैंड हो या फिर वो साउथ अफ्रीका, जो भी टीम सेकंड बैटिंग कर रही है उसके जो ओपनर्स हैं उन्हें आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो। बिल्कुल आप उन्हें अपना कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो। दोनों टीमों के पास में अच्छे ओपनर हैं, एक तरफ जेसन रॉय और बटलर हैं, तो दूसरी तरफ क्विंटन डिकॉक और आपके पास रिजा हेनरिक्स है, जिन्होंने पिछले मैच में पचास किया था। पहली पारी में जो स्कोर है वो थोड़ा नीचे तक जा सकता है, मतलब नंबर तीन नंबर चार तक जा सकता है। अब आप कहेंगे पिछले मैच में भी गया था वो तो, लेकिन पिछले मैच में बेयरस्टो के बहुत सारे कैचेस ड्रॉप हुए थे। दोस्तों हम एनालिसिस करते हैं उस रिकॉर्ड का जो ग्राउंड के अकॉर्डिंग हो, लेकिन के छूटने का लक का एनालिसिस हम नहीं कर सकते। उनका लक अच्छा था, तीन चार कैचेस ड्रॉप हुए, उन्होंने बड़ा स्कोर कर दिया। अब यहाँ पे बात करते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है बिल्कुल लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगता है। इंग्लैंड ने दो सौ चौंतीस का स्कोर किया है, साउथ अफ्रीका काफी क्लोज गई थी और जबरदस्त प्लेयर निकल कर आया दोस्तों ट्रस्टीन स्टब्स, क्या बैटिंग की बंदे ने मजा दिला दिया। यहाँ पे डेविड मलान तैंतालीस थे, जॉनी बेयरस्टो नब्बे और मोइन अली के पचास थे, इन्होंने अच्छा खेला मोइन अली ने। फिर जॉस बटलर बाईस, रेसिस टॉपली के दो विकेट थे, ग्लेसन के तीन थे, रशीद के दो विकेट थे। दूसरी तरफ हेनरिक्स 57, स्टब्स 72 और एनगीडी ने पांच विकेट निकाले। हालांकि दोस्तों इतना बड़ा मैच दोबारा नहीं होगा, ये दो सौ चौंतीस वाला नहीं होगा, मैच होगा एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी के आसपास वाला। यहाँ पे देखिएगा एक सौ नब्बे का स्कोर था, डिकॉक के चौंतीस थे, दसन के चौरानवे थे, मार्कराम के बावन थे, रबाडा तीन विकेट, शमशी दो विकेट और प्रिटोरियस ने दो विकेट निकाले। तो यहाँ पे बटलर छब्बीस, मलान तैंतीस, अली सैंतीस और लिविंगस्टन का अट्ठाईस रनों का स्कोर था। यहाँ पे साउथ अफ्रीका ने एक सौ इक्यानवे किया, यहाँ आरवी दसन के चौहत्तर थे, तो इसमें जॉस बटलर और डेविड मलान का बड़ा स्कोर था। इसमें क्विंटन डिकॉक, शमसी और एनगिडी का रोल देखने मिला था, तो यहाँ पे मलान और राशिद ने अच्छा परफॉर्म करके दिया। कॉमन प्लेयर कौन से हैं? अगर आप कुछ कॉमन प्लेयर का सिलेक्शन करोगे तो आपको देखने मिलेगा क्विंटन डिकॉक का नाम, आपको मिलेगा जॉस बटलर का नाम, आपको मिलेगा यहाँ पे डेविड मलान, इसके अलावा मोइन अली और आपको एक और नाम सबसे बड़ा कॉमन मिलेगा वो होगा लुंगी एनगिडी का। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे कॉमन प्लेयर हैं जिन्होंने जब ये दोनों टीमें आमने सामने हुई ना तो मैक्सिमम टाइम स्कोर किया है। आप स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन तैयार कर रहे हैं तो इन प्लेयर्स पे आपको स्पेशली नज़र रखनी है, ये आपकी टीम में होना चाहिए। ग्रैंड लीग में आप चाहो तो रिस्क ले सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में इन प्लेयर्स को टीम में रख लेना। अब बात करते हैं वेन्यू के बारे में। वेन्यू पे कौन से प्लेयर ने कैसा किया है, डोमेस्टिक की बात करें क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मैचेस ज़्यादा हुए नहीं है इस मैदान पे। तो जेसन रॉय ने तीन पारियों में सत्तानवे किया है जिसमें एक पचास है। बटलर ने एक मैच खेला था, एक रन का स्कोर किया। मलान ने तीन पारियों में एक सौ पैंतीस किया है, इनका सत्तर हाईएस्ट है। और जॉनी बेयरस्टो का एक मैच खेला था, बहत्तर का स्कोर है और मोइन अली ने दो रनों का स्कोर किया था। गेंदबाजी में अली के पास में एक विकेट है, सैम करन के पास में चार हैं, जॉर्डन के पास में चार हैं और टॉपली के पास में भी चार विकेट मौजूद हैं। अब यहाँ से बात करते हैं प्रोबेबल Playing11। आपने पिछले मैच में देख लिया था कि कौन सा प्लेयर क्या कर रहा है। अब हम यहाँ पे ये बात करेंगे कि कैसे हुआ था और आज क्या हो सकता है। तो जेसन रॉय ने आठ रनों का स्कोर किया था। दोस्तों जेसन रॉय की एक कमजोरी है, वो ये कि राइट आर्म फास्ट बॉलर को उतना बेहतर नहीं खेल पाते हैं। आप यहाँ पे देखिएगा 16 का एवरेज है, लेग ब्रेक के सामने 15 का एवरेज है और मीडियम के सामने 17 का एवरेज है। ये दो जो गेंदबाज हैं, राइट आर्म फास्ट बॉलर और राइट आर्म मीडियम। अब हमें ये देखना है कि क्वालिटी बॉलर क्या साउथ अफ्रीका के पास में है जो इन्हें परेशान करें। तो आपको क्या देखने मिलेगा, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे तो कगिसो रबाडा जो कि इन्हें दो बार आउट कर चुके हैं और लुंगी एनगिडी तीन बार आउट कर चुके हैं। बस ये वो दो गेंदबाज हैं जो इन्हें परेशान करेंगे सबसे ज़्यादा। अगर ये दोनों प्लेयर से वो बच के निकल पाते हैं तब आपको जेसन रॉय एक बड़ा स्कोर करके देंगे। अब कंडीशन यही बनती है कि इनको कितनी गेंदें सामना करने का मौका मिलता है पावर प्ले के अंदर इन दोनों गेंदबाजों का, ठीक है। इनका अभी तक साउथ अफ्रीका के खिलाफ 28 का एवरेज है जिसमें 2.50 है। पहले बैटिंग करते हुए कभी भी उतना बेहतर नहीं किया। अगर आप सेकंड बैटिंग की बात करें तो सेकंड बैटिंग करते हुए आप इन्हें टीम में जरूर पिक करिएगा, दो बार 50 कर चुके हैं। फिर अगला नाम है दोस्तों यहाँ से नंबर दो पे जोस बटलर का। जॉस बटलर को वैसे तो कोई भी ड्रॉप करने वाला नहीं है। पिछले मैच में बहुत अग्रेसिव मूड में थे, 22 रनों का स्कोर किया। अब इनका अगर हम एवरेज देखें साउथ अफ्रीका के खिलाफ तो 30 का है, तीन बार 50 है। पहले बैटिंग करते हुए एक पचास है तो सेकंड बैटिंग करते हुए दो पचास है। इन्हें किसी भी गेंदबाज से ज़्यादा दिक्कतें नहीं होती हैं। लगभग सभी गेंदबाजों के खिलाफ, मतलब सभी तरह के गेंदबाजों के खिलाफ इनका 30 से ऊपर का एवरेज है। और अगर हम प्लेयर बैटल की बात करें तो तबरेज शमसी ने एक बार आउट किया है, लेकिन स्ट्राइक रेट पे नजर रखिएगा 200 का है। इसके अलावा महाराज ने एक बार आउट किया है, यहाँ भी स्ट्राइक रेट देखिएगा 150 का है। और फिर थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो लुंगी एनगिडी इन्हें तीन बार आउट कर चुके हैं और यहाँ पर स्ट्राइक रेट ज़रूर 138 का है। तो लुंगी एनगिडी इसीलिए दोस्तों हमारे पिछले मैच में वो ग्रैंड लीग के बेस्ट पिक में शामिल थे। इसके बाद डेविड मलान है। डेविड मलान तिरतालीस रनों का स्कोर किया पिछले मैच के अंदर। पसंद करते हैं साउथ अफ्रीका के खिलाफ बैटिंग करना, क्योंकि सात में से तीन बार तो 50 से ऊपर का स्कोर किया है, जिसमें पहले बैटिंग करते हुए एक पचास है, सेकंड बैटिंग करते हुए दो पचास है। इनको दिक्कत होती है फास्ट बॉलर से, जिसके सामने 23 का एवरेज है, और ऑफ ब्रेक गेंदबाज से। अब यहाँ ऑफ ब्रेक गेंदबाज कौन है? ट्रस्टीन स्टब्स, जो कि बिल्कुल फ्रेश है, नए खिलाड़ी हैं, उतना बेहतर अभी गेंदबाजी शायद ना कर पाएँ। तो ऐसे में डेविड मलान से हम उम्मीद करेंगे कि वो आपको एक अच्छा स्कोर करके दें। अगर एडन मार्कराम खेलते हैं तो एक बार हो सकता है कि वो इन्हें परेशान करें। यहाँ पे देखिएगा तबरेज शमसी ने एक बार इन्हें आउट किया है, लेकिन स्ट्राइक रेट लगभग एक सौ छियासठ। इसके अलावा कगिसो रबाडा ने आउट नहीं किया, नोरकिया ने आउट नहीं किया, एंडिल फेलिकायो ने एक बार आउट किया है, लुंगी एनगिडी ने एक बार आउट किया और प्रिटोरियस इन्हें एक बार आउट कर चुके हैं। लगभग सभी के खिलाफ डेढ़ सौ से ऊपर का स्ट्राइक रेट है। फिर नंबर चार पर है जॉनी बेयरस्टो, नब्बे का स्कोर किया था बंदे ने पिछले मैच में। अब क्या इस मैच में स्कोर, दोस्तों स्कोर की बात ऐसी है कि पिछले मैच में तीन कैचेस ड्रॉप हुए थे, इनको दिक्कत थी लेग ब्रेक से।
माफ़ कीजिएगा, ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज से और लेग ब्रेक से भी दिक्कत है। सत्रह का एवरेज है, ऑर्थोडॉक्स के खिलाफ आठ का एवरेज है, लेफ्ट आर्म मीडियम के खिलाफ सोलह का है, तो राइट आर्म फास्ट बॉलर के खिलाफ पंद्रह का एवरेज है। पिछले मैच में स्पिनर की गेंद पर ही कैच उठा था, छोड़ दिया गया, आसान सा कैच था। और अगर हम बात करें लेफ्ट आर्म मीडियम की तो वो इस टीम के पास में है नहीं। ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है केशव महाराज, वो इन्हें परेशान कर सकते हैं। फिर है फास्ट बॉलर दोस्तों जो कि कगिसो रबाडा है, पिछले मैच में विकेट नहीं मिला क्योंकि उनका इंग्लैंड के खिलाफ रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं। सेकंड इनिंग में हालांकि रबाडा का रिकॉर्ड अच्छा है, तो फर्स्ट इनिंग में उतना बेहतर नहीं है, तो फर्स्ट इनिंग में उन्होंने अपने रिकॉर्ड के अनुरूप ही काम किया था और उन्हें विकेट नहीं मिल पाया। बाकी इन्हें दिक्कत होगी और इस मैच में ये मानकर चलिएगा कि केशव महाराज इन्हें परेशान करेंगे क्योंकि लेग ब्रेक इनके पास में है नहीं, लेफ्ट आर्म मीडियम है नहीं, तो सिर्फ कगिसो रबाडा और ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज केशव महाराज से इन्हें दिक्कत होगी और ये आउट भी कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे उनचास का एवरेज, चार बार पचास है, तो इन चार बार पचास के चलते आप इन्हें टीम में शामिल कर सकते हो। इसके बाद गेंदबाजों में शमशी ने इन्हें दो बार आउट किया है, लेकिन स्ट्राइक रेट 180, हैंडल फेलिकायो तीन बार आउट कर चुके हैं, इसके अलावा दूसरे गेंदबाजों ने आउट नहीं किया। नंबर पाँच पर वैसे दोस्तों मुइन अली आए थे लास्ट मैच में, तो यहाँ पर जो बैटिंग ऑर्डर है वो फिक्स नहीं है, चार नंबर तक फिक्स था, पाँच पे या तो लिविंगस्टन भी आ सकते हैं और मुइन अली भी आ सकते हैं, यहाँ पर चेंजेस हो सकते हैं। हालांकि आप लिविंगस्टन का रिकॉर्ड देख लीजिए, साउथ अफ्रीका के खिलाफ ग्यारह का एवरेज है, वीकनेस इनकी है ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज जिसके सामने बारह का एवरेज और राइट आर्म फास्ट बॉलर के सामने बाईस का एवरेज है। पिछले मैच में बैटिंग करने का उतना मौका मिल नहीं पाया था। और इसके बाद दोस्तों बात करेंगे अगर मुइन अली के बारे में, पिछले मैच में ही पचास का स्कोर किया और चौबीस का एवरेज है साउथ अफ्रीका के खिलाफ और नौ पारियों में सात विकेट ये निकाल चुके हैं। मुइन अली को टीम में रखना इसलिए फायदेमंद होगा कि कम से कम दो से तीन ओवर की गेंदबाजी बंदा करके देगा आपको। डेविड मिलर के सामने आएगा, क्विंटन डिकॉक के सामने आएगा, राइले रिशो के सामने आएगा, तीन तीन लेफ्ट हैंड बैट्समैन है जिनके सामने ही आपको गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं। ऐसे में मुइन अली आपके लिए एक अच्छे पिक बनेंगे, आप चाहो तो वाइस कैप्टन भी पिक कर सकते हो। फिर सैम करन के बारे में चर्चा करें तो चार पारियों में तीन विकेट इनके खाते में शामिल है साउथ अफ्रीका के खिलाफ और कैरियर में सोलह विकेट है। पहली पारी में गेंदबाजी करते हैं तो अच्छा करते हैं, तो अगर आपको रखना है तो पहली पारी में रख लेना, सेकंड इनिंग में उतना बेहतर नहीं रहा। फिर रिचर्ड ग्लेसन, रिचर्ड ग्लेसन की बात करें तो इन्होंने मात्र तीन मैच खेले हैं और सात विकेट निकाले हैं, तो ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर पिक है क्योंकि अच्छी गेंदबाजी रिसेंटली करते आ रहे हैं। और सेम कंडीशन टॉपली की भी है, इंडिया के खिलाफ अच्छा किया, अभी इसके बाद साउथ अफ्रीका के खिलाफ ओडीआई में अच्छा किया और अब टी ट्वेंटी में भी पिछले मैच में दो विकेट निकाले हैं और टोटल इनके खाते में चौदह विकेट हैं। फिर है क्रिस जॉर्डन। क्रिस जॉर्डन ने पहली पारी में सात विकेट निकाले हुए हैं और जब बात आती है सेकंड इनिंग की तो आठ विकेट इनके खाते में शामिल है। हालांकि पिछले मैच में आप यहाँ पे जीरो देख रहे होंगे, लेकिन दोस्तों आप चाहें तो इन्हें जीएल में पिक करिएगा, स्मॉल लीग में अभी इस मैच में मैं इन्हें अवॉइड करके जा सकता हूँ। और लास्ट में है रशीद।
रशीद हमेशा से विकेट टेकर बॉलर रहे हैं, स्पेशली अगर आप चाहें तो इन्हें सेकंड इनिंग में पिक कर सकते हो। दोस्तों पहली पारी में पिक करना उतनी अच्छा शायद ना रह पाए, लेकिन आप चाहें तो सेकंड इनिंग में इन्हें पिक कर सकते हैं। जब अगर पहले बैटिंग करते हुए इंग्लैंड 200 से ऊपर का आंकड़ा बना देगी तो ये मानकर चलिएगा कि आपको इनके खाते में विकेट देखने मिल जाएंगे। लेकिन अगर इंग्लैंड बनाती है 160 या फिर 170 के आसपास, जो कि वैसे होगा नहीं क्योंकि इंग्लैंड का बैटिंग लाइनअप बहुत लंबा है, तो तब आप इन्हें छोड़ के जाएंगे। वैसे अगर 200 बनती है तो इनको विकेट मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों दूसरी टीम के बारे में, जो कि है साउथ अफ्रीका की। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग Telegram पर आ चुके होंगे। जो लोग नहीं हैं दोस्तों, फ्री में अगर कुछ मिल रहा है ना तो मेरे हिसाब से उसे ले लेना चाहिए, कम से कम देख तो लेना ही चाहिए। तो साउथ अफ्रीका के बारे में चर्चा कर लेते हैं। और क्विंटन डीकॉक पिछले मैच में दो रनों का स्कोर था, मैंने क्लियर कह दिया था कि क्विंटन डीकॉक आपको बड़ा स्कोर करके नहीं दे पाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि दो रनों का स्कोर किया, इकतीस का एवरेज है, दस पारियों में दो पचास है। नॉर्मली आप क्विंटन डिकॉक से क्या उम्मीद करते हो कि दस मैच खेल रहे हैं तो कम से कम चार पचास लगाएं, पाँच पचास लगाएं, लेकिन यहाँ पर आपको दो पचास देखने मिल रहा है, क्योंकि इंग्लैंड के खिलाफ रिकॉर्ड कहता है कि तीस इनका एवरेज स्कोर है और उतना ही ये बनाते भी हैं। और वैसे देखा जाए तो इनकी जो कमजोरी लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, लेकिन पिछले मैच में आउट किसने किया? लेफ्ट आर्म मीडियम ने। मतलब लेफ्ट आर्म जो बॉलर है वो इन्हें परेशान करेंगे। अब सामने वाली टीम के पास में टॉपली मौजूद है जो कि इन्हें परेशान कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो टॉपली ने ही इन्हें आउट किया था। क्रिस जॉर्डन तीन बार कर चुके हैं, मोइन अली दो बार आउट कर चुके हैं, क्योंकि वो ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं। ऑफ ब्रेक गेंदबाज नॉर्मली परेशान करते हैं लेफ्ट हैंड बैट्समैन को। और इसके अलावा आर्शिद आदिल रशीद भी इन्हें एक बार आउट कर चुके हैं। फिर रिजा हेनरिक्स 57 का स्कोर किया। नॉर्मली आप रिजा हेनरिक्स से उम्मीद नहीं करते हैं कि ऐसी पारी वो खेलेंगे, क्योंकि आप उनका रिकॉर्ड देखो, इंग्लैंड के खिलाफ ये 50 लगने के बाद में 14 का एवरेज है। उससे पहले आप समझ सकते हैं कितना रहा होगा। इन्होंने पहले बैटिंग करते हुए पांच पारियों में आठ के एवरेज के साथ में स्कोर किया है, तो सेकंड इनिंग में दो पारियों में 28 के एवरेज के साथ में स्कोर करते हुए एक पचास लगाया है। राइट आर्म फास्ट बॉलर के सामने दिक्कत होती है, अगर एक भी फास्ट बॉलर यहाँ पर खेल रहा होता अभी इंग्लैंड की टीम की तरफ से, तो ये आपको फिर से पाँच या छः रनों का ही स्कोर करके देते। अब बात इतनी सी है, अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो तो छोड़ देना, अगर रिस्क नहीं ले सकते हो तो टीम में रख लेना। इन्हें आउट करने वाले गेंदबाजों में अभी मोइन अली हैं, जो कि आठ बॉलों में दो रन देकर दो बार आउट कर चुके हैं। इसके अलावा आदिल रशीद एक बार इन्हें आउट कर चुके हैं। फिर है रायले रिशो, चार रनों का स्कोर किया, सत्ताईस का एवरेज है अंतर्राष्ट्रीय कैरियर में, जो कि उतना बेहतर नहीं रहा। दो पचास किए दोनों पारियों में, एक एक पचास है। इन्हें दिक्कत है लेग ब्रेक से, राशिद मौजूद हैं। राइट आर्म फास्ट बॉलर से कोई बॉलर नहीं है, ऑफ ब्रेक में मोइन अली मौजूद है। तो यहाँ पे टॉपली इन्हें पिछले मैच में आउट किया था, इसके पहले मोइन अली इन्हें आउट कर चुके हैं। नंबर चार पर है हेनरिक क्लासेन। हेनरिक क्लासेन ने इंडिया के खिलाफ एक मैच में बहुत अच्छी पारी खेली थी, लगभग सत्तर या अस्सी के आसपास स्कोर था।
और इस मैच में यहाँ पर 20 रनों का स्कोर आपने देखा। अब यहाँ पर एक आपको ट्विस्ट देखने मिल सकता है, वो ये कि ट्रस्टिन स्टब्स जो है टीम उन्हें प्रमोट कर सकती है। पिछले मैच की उनकी बैटिंग देखने के बाद में हो सकता है कि उन्हें नंबर चार पर खिला दिया जाए या फिर नंबर पाँच पर भी खिलाया जा सकता है। यहाँ पर देखिएगा, इन्होंने चार पारियों में 28 के एवरेज के साथ में 113 किया है, जिसमें एक पचास है। यह रिकॉर्ड है इनका इंग्लैंड के खिलाफ, जिसमें लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने आप देख सकते हैं इन्हें दिक्कत होती है, तो रेसिस टॉपली परेशान करेंगे, ध्यान रखिएगा। सैम करन परेशान कर सकते हैं और लेग ब्रेक गेंदबाज के सामने 21 का एवरेज है, तो लेग ब्रेक गेंदबाज ही इन्हें दिक्कत देंगे। और आप देखिएगा आदिल रशीद आउट कर चुके हैं इन्हें पहले भी। फिर इसके बाद डेविड मिलर टीम के कप्तान, आठ रनों का स्कोर किया, आईपीएल ज़बरदस्त गया था, हालांकि पिछले मैच में कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन ये खास कर सकते हैं। इंग्लैंड के खिलाफ 20 का एवरेज है, थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं इंग्लैंड के against. Right arm fast bowler के सामने तीन बार आउट हुए हैं पिछले कुछ सालों में, 21 का एवरेज है। और प्लेयर बैटल में क्रिस जॉर्डन इन्हें तीन बार आउट कर चुके हैं। दोस्तों ट्रस्टिन स्टब्स बंदे ने कमाल कर दिया। दोस्तों साउथ अफ्रीका की जो टीम है, जो नई टीम बनती जा रही है ना, वो कमाल बन रही है। डिवॉल्ड ब्रेविस, ट्रस्टिन स्टब्स, ऐसे खिलाड़ी आएंगे ना तो ये मान के चलिएगा साउथ अफ्रीका अनबीटन टीम बन जाएगी आगे जाके। आप लोगों का क्या कहना है इसके बारे में मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे बहत्तर रनों का स्कोर किया और ज़बरदस्त शॉट सिलेक्शन था दोस्तों, बहुत शानदार शॉट्स खेले थे। एंडिल फेलिकायो 22 रन प्लस एक विकेट, इनका बेनिफिट यही है कि 22 रन मतलब 15 या 20 रन तो कर जाते हैं अगर बैटिंग आती है तो, और कम से कम एक विकेट आप इनके खाते में ज़रूर देखेंगे। आप यहाँ पे देखिए सात पारियों में 10 विकेट इनके खाते में शामिल है। फिर है कगिसो रबाडा, सात पारी नौ विकेट, पहली पारी में तीन विकेट टोटल हैं, सेकंड इनिंग में छः विकेट हैं, जैसा मैंने आपको आगे बताया भी था कि सेकंड इनिंग का रिकॉर्ड इनका ज़्यादा बेहतर है। फिर है दोस्तों तबरेज़ शम्सी, इनको टीम में रखने का उतना फ़ायदा होगा नहीं। दस पारियों में आठ विकेट इनके खाते में शामिल हैं, जिसमें पहली पारी में एक है तो दूसरी पारी में सात विकेट हैं। फिर है दोस्तों केशव महाराज, केशव महाराज के पास में मौका है, अगर थोड़ी सी बेहतर गेंदबाजी करें तो कम से कम तीन विकेट निकालने का। विकेट हालांकि उतना मदद नहीं कर रहा है स्पिनर्स को, लेकिन फिर भी दोस्तों कुछ ऐसे बल्लेबाज हैं जिनकी कमजोरी है कि वो ऑर्थोडॉक्स को नहीं खेल पाते हैं। जीएल के अंदर ऐसा प्लेयर आप केशव महाराज को पिक करिएगा। मैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए नहीं कहूंगा क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, तो वहां पर आप बैट्समैन के सपोर्ट में ही जाइएगा, लेकिन आप इन्हें अपनी टीम में ऐसा प्लेयर रख सकते हो। इसके बाद लास्ट में है लुंगी एनगीडी, जिन्होंने 19 में 34 विकेट निकाले हैं पिछले तीन सालों में, और इंग्लैंड के खिलाफ सात में 17 विकेट है। पसंद करते हैं इंग्लैंड के खिलाफ बैटिंग करना, सॉरी गेंदबाजी करना। अब चलिए दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन बिल्कुल ईजी वे में बता देते हैं आपको। बटलर पहला नाम सभी लोग करते हैं, लेकिन यूनिक नाम में रखा है डेविड मिलान को।
डेविड मना डेविड मलान को पिक कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोग जा रहे हैं जॉनी बेयरस्टो तक, वहाँ नहीं जाऊँगा मैं। फिर दूसरी तरफ हम रखेंगे क्वांटन डीकॉक को, और ये तीन नाम आपके स्मॉल लीग के लिए काफ़ी होंगे मेरे हिसाब से। जीएल के अंदर अगर जाना चाहते हो तो मोइन अली को पिक कर लेना और ट्रस्टिन स्टब्स को एक बार फिर बना सकते हो दोस्तों, या फिर डेविड मिलर। अगर आप साउथ अफ्रीका का टॉप ऑर्डर छोड़ रहे हो ना तो डेविड मिलर को ट्राई करिएगा। अब यहाँ पे जो हमारी टीम है वो दिखा देते हैं आपको। Captain Buttler, Quinton de Kock team में है। स्टब्स को इसलिए रखा है कि प्रमोट कर सकते हैं। जो फाइनल बैटिंग ऑर्डर आएगा, हालांकि उसमें भी स्टब्स को छठवें और सातवें नंबर पर ही दिखाएंगे, लेकिन मुझे लग रहा है कि आज प्रमोट होगा बंदा। वैसे हम फाइनल टीम में जो भी हमारा डिसीजन होगा वो Toss के बाद हम क्लियर करेंगे, तो वो आपको Telegram पर बताऊंगा, तो वहाँ रहना आप मेरे साथ में। बेयरस्टो मलान वाइस कैप्टन है, हेनरिक्स अली एनगिडी हैं, टॉपली, कगिसो रबाडा और ग्लेसन को टीम में जगह दी है। कोई भी बदलाव होगा, मतलब जो भी बदलाव होगा वो Telegram पर क्लियर होगा Toss के बाद, तो वहाँ रहिएगा मेरे साथ में। फिर मिलूंगा आप लोगों से एक बार अपनी नई वीडियो में, नए तरीके से मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, बाय, जय हिंद, जय भारत।